Hello dear students, welcome back to my channel physics SPC. Heattransfer का एक अच्छा question. Two coaxial cylinders of radius r and 3r are made of material of thermal conductivity k1 k2 respectively. The equivalent thermal conductivity of substance for axial heat flow may be. देखो एक्सियल ये एक्सेस होती है, इसका मतलब हीट करंट ऐसे फ्लो कर रही है, और ये दो मटेरियल है बेटा, अलग अलग मटेरियल है। तो देखो एक मटेरियल तो ये वाला है पूरा, है ना, ये वाला, और एक आपका ये वाला लिख सकते हैं हम, ये वाइट वाला जो बच गया है, ठीक है। तो इसमें हीट इधर से एक्सियल है तो इधर टी एच और इधर टी एल रखा होगा, तो जो हीट करंट फ्लो कर रही होगी इसमें ऐसे कर रही होगी, ये I one और ये आई टू, तो ये पैरेलल में है। देखो सीरीज में जब होते हैं तो कुछ इस तरह से कनेक्ट करते हैं, एक रॉड ये, इसके जस्ट बाद एक रॉड और कनेक्ट करते हैं, और इधर रखते हैं टी एच हाई टेम्परेचर, इधर रखते हैं लो टेम्परेचर, और इसमें एक ही पाथ होता है करंट के फ्लो होने का, ऐसे, that means heat current same होती है। और जब पैरेलल में कनेक्ट करते हैं तो इसमें दो पाथ हो जाते हैं उसके पास, एक रॉड ऐसे और एक रॉड ऐसे, और इधर से जो हीट करंट आती है एक पाथ ये हो सकता है और एक पाथ इधर से हो सकता है, ऐसे ऐसे कनेक्ट होते हैं ये, तो ये पैरेलल में होते हैं। तो सोचो यहाँ पर अगर इधर टी एच रखें तो ये इनकी thermal conductivity अलग है, तो मटेरियल डिफरेंट है, है ना। तो यहाँ से जो हीट करंट होगी और यहाँ जो हीट करंट होगी, ये दोनों में दो पाथ होंगे इसमें, तो ये किसमें है, पैरेलल में है, तो ये पैरेलल में कनेक्टेड है। अब हमसे thermal conductivity, equivalent thermal conductivity पूछ रहा है, तो ये तो पैरेलल में है, तो क्या लिखें, one upon R equivalent is equal to one upon R one plus one upon R two. यहाँ आर वन आर टू जो है ये थर्मल रेजिस्टेंस है। थोड़ा सा फॉर्मूले पे चर्चा कर लेते हैं, फिर बढ़ते हैं आगे। ये पैरेलल कॉम्बिनेशन लगा दिया, लगा दिया, ठीक है। अच्छा देखो, जो अगर एक रॉड ले लें ये, इसकी thermal conductivity के लेंथ एल, एरिया प्रोसेसिंग ए, और इधर हाई टेम्परेचर ले लें, इधर लो टेम्परेचर, और तो हीट करंट आपकी high temperature to low temperature flow करेगी। हीट करंट, हीट करंट जो होती है वो एक सेकंड में फ्लो करने वाली हीट होती है, D Q by D T, rate of flow of heat is equal to K A temperature difference T H minus T L, that means डेल्टा टी ओवर लेंथ। इसको चाहो तो आप ऐसे लिख सकते हो, I H बराबर T H minus T L over L upon K A. इसमें जो एल अपॉन के है इसी को थर्मल रेजिस्टेंस बोलते हैं, T H minus T L over. देखो ये के ए नीचे ले आए हैं बेटा, है ना, इसी फॉर्मूले को लिखा है मैंने ये, और इसको लिख सकते हैं थर्मल रेजिस्टेंस। इसकी जो यूनिट होती है ये हीट करंट है आपकी, ये जूल पर सेकेंड हीट करंट की, ये फॉर्मूला होता है बेटा। मेरे को तो थर्मल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला याद होना चाहिए, एल अपॉन के ए, ये थर्मल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला है, थर्मल रेजिस्टेंस। और मैं इसे ऐसे याद रखता हूं कि अगर ये रॉड के बारे में चर्चा करी, हम ये करंट इलेक्ट्रिसिटी में पढ़ते हैं, इसमें इलेक्ट्रिकल करंट फ्लो कर रही है, इसका रेजिस्टेंस आर है और ये पोटेंशियल डिफरेंस है V one V two, V one greater than V two, तो current high potential to low potential flow करती है, बिल्कुल हीट करंट हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर फ्लो करती है। सिमिलरली लिखें तो ये electric current is equal to potential difference over resistance, ये लिखते हैं। देखो यहाँ टेम्परेचर डिफरेंस अपॉन रेजिस्टेंस लिख रहे हैं क्योंकि इसमें करंट जो है हीट करंट फ्लो करती है वो high temperature to low temperature, और इसमें करंट जो फ्लो करती है electric high potential to low electric potential, इसलिए पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन रेजिस्टेंस। ये इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस होता है resistivity length of area processor, और resistivity is equal to conductivity is equal to resistivity होता है, इसलिए लिखते हैं एल अपॉन सिग्मा ए। यहाँ इलेक्ट्रिकल conductivity और यहाँ thermal conductivity, area of cross section और लेंथ, ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन होता है, ठीक है। चलिए करते हैं अब इसको। यहाँ अगर मैं आर वन की वैल्यू पुट करूं that means ये एल अपॉन के ए, तो वन अपॉन एल, तो एल तो मान लो इसकी जो है ये एल है, ठीक है, तो एल अपॉन के ए, तो के, के ए ऊपर पहुंच जाएगी, तो K one into area of cross section, तो इसका एरिया क्रॉस सेक्शन ये हो जाएगा बेटा, ये वाला, ये इस वाले का, पहले वाले का जिसका thermal conductivity k1, इसका एरिया ऑप्शन ये हो, इसकी रेडियस है आर, इसीलिए कितना हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, है ना। ये भाई आर की वन की जगह पे लिखेंगे एल अपॉन के, तो एल अपॉन के नीचे आएगा लेकिन ऊपर पहुंचा दिया मैंने, ठीक है। प्लस ऐसे इसको लिखें तो K two thermal conductivity K two, लेकिन इसका एरिया लिखना है, तो अब इसमें एरिया इसका कैसे लिखें, तो जरा ध्यान से सुने यहाँ पे, जैसे इसको अगर हम ये साइड व्यू बनाए यहाँ वाला, तो ये देखो ये वाला जो आपका है इसकी radius r है, और ये जो दूसरा वाला है इसकी जो रेडियस है ये 3r है, ये वाली ये 3r है। तो इसका एरिया तो हमने लिख दिया इस वाले का। अब लिखना है इस वाले का, तो इसका जो एरिया लिखेंगे ना वो ये वाला होगा बेटा, इसका नहीं लिखना है आर वाले का। अब इस वाले का एरिया लिखे ना तो वो ये वाला होगा, देखो ये वाला, ये वाला एरिया लिखना है बेटा जो मैं कर रहा हूं। तो बताओ ये एरिया कितना होगा। इस सेकंड वाले में तो इतने एरिया में तो करंट फ्लो कर रही होगी बस केवल, इसमें कर रही है आई वन और इसमें हीट करंट फ्लो कर रही है आई टू। तो इसका एरिया लिखें तो कितना लिखें, तो इस पूरे के एरिया में से ये वाला एरिया घटाना पड़ेगा, तब केवल ये वाला एरिया निकालना है, जो रेड वाला पोर्शन है उसका एरिया निकालना है। तो क्या लिखें, के पाई 3r का स्क्वायर मतलब नाइन आर का स्क्वायर माइनस पाई आर स्क्वायर, ये एरिया हो गया बेटा। ये केवल इस वाले पोर्शन का एरिया हो गया, इस वाले का, इस वाले पोर्शन का एरिया इसका, है ना। तो इसी का तो एरिया लिखना था हमें, आर टू हीट करंट जो के टू मटेरियल में कर रही है उसका एरिया लिखना था, ओवर लेंथ ऑफ एल ई एस की भी। ये तो मैंने आर वन की वैल्यू पुट कर दी, are to की वैल्यू पुट कर दी। अब वन अपॉन आर इक्विवेलेंट, तो वन अपॉन आर इक्विवेलेंट में k1 लिखा है इसे यहाँ पे, इधर की तरफ आएगा के इक्विवेलेंट, और एरिया लिखें पहले वाले का तो pi R square over length L E plus के दूसरे वाले का लिखें तो के इक्विवेलेंट, एरिया लिखें तो देखो नाइन पाई आर स्क्वायर में से पाई आर स्क्वायर घटाएंगे तो कितना आएगा, एट पाई आर स्क्वायर, तो eight pi R square over length L है। दोबारा अलग अलग लिख दूं, के इक्विवेलेंट पाई आर स्क्वायर, ये R one upon R equivalent की वैल्यू पुट करिए ये वाली, के इक्विवेलेंट इंटू पहले वाले का पाई आर स्क्वायर एरिया है और लेंथ एल है, और दूसरे वाले का लिखेंगे तो के इक्विवेलेंट दूसरे वाले का जो एरिया है ना nine pi R square minus pi R square, ये तो है, तो ये लिखा मैंने ओवर लेंथ एल है। तो इसे सॉल्व करें तो देखो एल से तो एल कट जाएगा कॉमन लेके, और इधर पाई आर स्क्वायर कॉमन लेके कट जाएगा आपका, इधर से पाई आर स्क्वायर कट जाएगा, तो इधर क्या बचा एट इक्विवेलेंट और एक के इक्विवेलेंट, नाइन के इक्विवेलेंट बचा है ना, और यहां पे बचा कितना k1 प्लस नाइन में से जब आपका पाई आर स्क्वायर गया तो eight k2, pi R square तो पाई आर स्क्वायर काट दिया ना मैंने इतना, तो के इक्विवेलेंट निकले आया बेटा k1 प्लस एट k2 ओवर नाइन, ये देखो, इसलिए इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, k1 प्लस एट k2 डिवाइड बाई नाइन। उम्मीद करता हूं कि आपको ये क्वेश्चन जरूर समझ में आया होगा। पढ़ते रहिए और खुश रहिए। Thank you.